नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। TGT PGT Hindi और NTA NET से संबंधित नए पाठ्यक्रम के आधार पर हम अपनी क्लासेस को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में करने वाले हैं सर्वनाम, यानी कि hindivyakaran के अंतर्गत पद के भेद के हमने पढ़ा और पद के भेद में हमने जैसे संज्ञा के टॉपिक को कंप्लीट किया था और उसके बाद उसके प्रश्न उत्तर, उसके बाद आता है हमारा सर्वनाम, सर्वनाम से संबंधित टॉपिक। क्योंकि EMRS TGT Hindi और DSSSB TGT PGT Hindi, इनके अंतर्गत आप लोगों ने देखा ही होगा EMRS में तो पद परिचय नाम से एक टॉपिक ही दिया हुआ है और DSSSB के अंतर्गत सर्वनाम से कितने सारे प्रश्न पूछे गए हैं। आप लोगों ने ये प्रूफ मैंने जब पिछले सालों के प्रश्न पत्र कराया है उसमें आपको दिखाई दिया था कि हम लिटरेचर के साथ साथ व्याकरण के टॉपिक को भी बिल्कुल भी इग्नोर करके नहीं चल सकते, क्योंकि हमें लगता है कि व्याकरण हमें आती है और हम अधिक ध्यान लिटरेचर और अन्य टॉपिक पर दे देते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि परीक्षा में व्याकरण से संबंधित अधिक प्रश्न पूछ लिए जाते हैं तो हम छोटी-छोटी चीज़ों में कंफ्यूज हो जाते हैं, वहीं से हमारे प्रश्न गलत होने शुरू हो जाते हैं। इसलिए हमें हिंदी की, जब हम संपूर्ण हिंदी की तैयारी कर रहे हैं तो व्याकरण को भी लेते हुए चलेंगे। बढ़ते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो ये जो क्लासेज हमारी TGT PGT के लिए तो है ही, और अदर जिस भी परीक्षा में hindivyakaran संबंधी परीक्षा प्रश्न पूछे जाते हैं सभी के लिए महत्वपूर्ण सिद्ध होगी। बढ़ते हैं, सर्वनाम क्या है देखते हैं, इनसे संबंधित किस प्रकार प्रश्न पूछे जाते हैं और कौन-कौन से इनके महत्वपूर्ण तथ्य हैं। सर्वनाम शब्द सर्व और नाम, सर्वनाम शब्द सर्व और नाम से मिलकर बना है, उस ये बना है सर्वनाम। तो सर्व का अर्थ क्या है? सब, और नाम का अर्थ क्या है? संज्ञा। तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा? सब का नाम। जिस शब्द से हम सबको पुकार सकते हैं, जैसे कि यह, वह, तो वही क्या होता है हमारा सर्वनाम। तो एक बार परिभाषा देख लेते हैं। जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि राम राम, राम जा रहा है, राम खा रहा है, राम खेल रहा है, तो हम राम राम शब्द ना कह के करके एक यह, यह उसके स्थान पर हम राम के स्थान पर सर्वनाम लगा देंगे। तो आगे उदाहरण हम देख लेते हैं। सर्वनाम क्या होते हैं? जैसे कि मैं, तुम, यह, वह, ये सभी जो शब्द है ये हमारे सर्वनाम के हैं। उदाहरण देख लेते हैं हम। राम पांचवी कक्षा का छात्र है, वह पढ़ाई बहुत अच्छ-, वे वह पढ़ाई में बहुत अच्छा है, उसे दूसरों की मदद करना अच्छा लगता है, उसने आज एक बूढ़े व्यक्ति की मदद की। तो राम सबसे पहले आ गई हमारी संज्ञा, फिर राम के स्थान पर हमने देखा वह, उसे, उसने, ये जो शब्द आ गए राम के स्थान पर, सर्वनाम का प्रयोग कर दिया गया है कि किस प्रकार, किन शब्दों के द्वारा, यह, उसे, वह, उसने, इन जो शब्दों से है रा, राम शब्द के स्थान पर सर्वनाम का प्रयोग किया है। तो इस प्रकार संज्ञा शब्दों की पुनरावृत्ति को रोकना, उसके स्थान पर स्वयं कार्य करना सर्वनाम का उद्देश्य होता है। जो संज्ञा शब्द होते हैं उनकी पुनरावृत्ति मतलब बार बार आने की जो प्रवृत्ति होती है उसको हम रोकना होता है सर्वनाम का काम, और उसके स्थान पर स्वयं प्रयोग में होते हैं। जैसे कि राम के स्थान पर आ गया वह, उसे, उसने। तो आप I hope आप समझ रहे होंगे बिल्कुल अच्छे से। ये परिभाषा तो आपने बचपन से ही पढ़ रखी होगी। अब देख लेते हैं सर्वनाम के संख्या। सर्वनाम की जो संख्या है वो कितनी है, देख लेते हैं एक बार। सर्वनाम की संख्या ग्यारह होती है। कई बार परीक्षा में ये पूछ लेते हैं कि सर्वनाम कितने होते हैं, सर्वनाम की संख्या कितने होते हैं, तो हमें sarvnamkebhed को नहीं समझना, वहाँ पर हमें सर्वनाम की संख्या को समझना है कि सर्वनाम कितने होते हैं। सर्वनाम कितने होते हैं? सर्वनाम की संख्या ग्यारह होती है। कौन कौन सी देख लेते हैं। मैं, जो, तू, सो, हम, कोई, यह, कौन, वह, कुछ, क्या। ये जो सभी शब्द है ये सभी क्या है? ये है सर्वनाम। कौन कौन से? मैं, तू, आप, यह, वह, क्या, जो, सो, कोई, कौन, कुछ, जो ये शब्द है ये सभी सर्वनाम है। अब देखेंगे sarvnamkebhed. लेकिन ये आप लोगों को लग रहा है कि ये ग्यारह सर्वनाम होते हैं, इन ग्यारह सर्वनामों से ही इनके बहुवचन बन करके प्रयोग होते हैं, तो उनको हम इंक्लूड नहीं करेंगे संख्या में, क्योंकि वे तो इनके बहुवचन ही होते हैं। जैसे कि मैं का हो गया हम, आप बोलोगे मैम मैं, हम भी तो सर्वनाम है। अरे सर्वनाम है हम, हम, मेरा, मेरी, ये सभी सर्वनाम हैं, लेकिन ये इनके मूल रूप से जो संख्या है उनके बहुवचन के रूप में प्रयोग में होते हैं, तो इन्हीं के अंदर हम काउंट करेंगे तो कुल संख्या कितनी होती है? ग्यारह। बढ़ते हैं आगे। जो आपके माइंड में डाउट है वो मैं साथ ही साथ आपको समझा दूंगी, क्योंकि जब मैंने तैयारी की थी, मैंने पढ़ा था, समझा था, तो मेरे मन में भी यही डाउट उत्पन्न होते थे कि ये शब्द भी तो सर्वनाम है, इसमें क्यों नहीं इंक्लूड किया हुआ, तो वे इन्हीं में से निकल निकले हुए हैं।
जैसे तू का हम बहुवचन करेंगे, तू, तुम्हारा, तुम, तुमसे, लिंग कारक वचन के आधार पर ये इन्हें इन्हीं के अंदर से निकलने वाले शब्द होते हैं। मूल रूप से सर्वनामों की जो संख्या होती है वो ग्यारह होती है। ये आपको मैं एक बार और आगे बता देती हूँ किस प्रकार से। देखो sarvnamkebhed, अगर हम टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो हमें थोड़ी सी अदर एग्जाम के अकॉर्डिंग थोड़ी गहराई से समझना होगा। क्या कि sarvnamkebhedों को हम दो प्रकार से देखेंगे। कौन कौन से? एक तो रूप और उत्पत्ति के आधार पर और एक प्रयोग और व्याकरण के आधार पर। रूप उत्पत्ति के आधार पर मैंने आपको बताया था कि मौलिक सर्वनाम और यौगिक सर्वनाम। मौलिक सर्वनाम होते हैं ये ग्यारह जो ऊपर हम कर चुके हैं, मैं, तुम, ये जो सभी है ये मौलिक सर्वनाम है। और यौगिक जो इनके अंदर से जो बहुवचन के रूप में कारक, लिंग, वचन के आधार पर जो परिवर्तन होकर आते हैं, जैसे मैं का हो गया हम, हम, हमारा, मेरा, मेरी, तो ये जो इनके बहुवचन कारक लिंग के आधार पर जो परिवर्तन होकर आए वो हो गए हमारे यौगिक सर्वनाम। ये हो गया रूप उत्पत्ति के आधार पर। अगर टीजीटी पीजीटी परीक्षा में ये पूछ लिया जाए तो रूप उत्पत्ति के आधार पर सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं, तो हमें दो प्रकार के ही लिखने हैं, क्योंकि परीक्षा में हमेशा इनमें से ही प्रश्न पूछा जाता है। प्रयोग के आधार पर सर्वनाम कितने होते हैं या इनमें से दे देंगे कि इनमें से कौन सा सर्वनाम है, ये तो हम अच्छे से समझ ही लेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं अगर और थोड़ा सा डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो इस तरह का प्रश्न पूछ सकते हैं। ये कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि अगर हम हिंदी के टीजीटी पीजीटी बनने जा रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, एनटीए नेट की तैयारी कर रहे हैं, तो हमें बिल्कुल संपूर्ण हिंदी की जानकारी होनी चाहिए। तो बढ़ते हैं आगे, ये मैंने आपको समझा दिया। आगे देख लेते हैं जो परीक्षा में पूछे जाते हैं प्रयोग के आधार पर। भाई प्रयोग के आधार पर सर्वनाम की संख्या कितनी होती है? जैसे नंबर एक देख लेते हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक और संबंधवाचक। ये आपने हमेशा पढ़ ही चुके हो, बचपन से ही पढ़ते आ रहे हो। सर्वनाम व्याकरण के आधार पर या प्रयोग के आधार पर सर्वनाम के भेद छह होते हैं। कौन कौन से? पुरुषवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक। ये हमारे क्या हो गए? सर्वनाम के भेद। सबसे पहले समझ लेते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम क्या होता है। पुरुषवाचक सर्वनाम क्या होता है और क्या इनके अंतर्गत परीक्षा में किस प्रकार से पूछ, प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे देख लेते हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम वक्ता, श्रोता और अन्य जिसके संबंध में बात हो या स्त्री हो या पुरुष का बोध कराने वाला क्या कौन होता है? पुरुषवाचक सर्वनाम। ये आपने बुक में परिभाषा हमेशा पढ़ी होगी। तो इसको थो, थोड़ा सा सरल सरल शब्दों में कहे तो जिस सर्वनाम का प्रयोग स्त्री व पुरुष दोनों के लिए किया जाता है उसे क्या कहते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि मैं, तुम, आप, यह, वह आदि। जैसे कि मैं, तुम, आप, यह, वह, ये सभी क्या होते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम होते हैं। आप ये कहोगे मैम यह तो निश्चयवाचक में भी आता है, तो वो मैं आपको आगे समझा दूंगी। बिल्कुल अलग अलग पुरुषवाचक और निजवाचक में बिल कंफ्यूज हो जाती है आपको। निजवाचक निश्चयवाचक इनमें आपको कंफ्यूज हो जाती है, ये हम पुरुषवाचक में रखें या निजवाचक में निश्चयवाचक में, इस तरह देख लेंगे हम, उदाहरण से समझते हैं। ट्रिक की बात करें तो इसके अंतर्गत आपको यही बात याद रखनी है कि वह सर्वनाम जिसके पीछे परा किसी प्राणी का बोध हो उसे कहते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम। ये हमारी ट्रिक है कि किसी प्राणी का बोध हो, आई समझ। जैसे देख लेते हैं, वह कल बाजार जाएगा, तो ये हमें सर्वनामों को किस प्रकार से समझना है? हमें भावों से सर्वनामों को समझना है। वाक्य के भाव, वाक्य का जो भाव है वो क्या निकल रहा है। वह कल बाजार जाएगा, तो कोई बाजार जाएगा तो कोई ना कोई प्राणी ही तो जाएगा। तो किसी के बारे में हम बात कर रहे हो, वह मोहन कल बाजार जाएगा या पिताजी कल बाजार जाएंगे, कोई किसी प्राणी के बारे में बात हो रही है तो वह कल बाजार जाएगा, तो क्या हो गया? वह पुरुषवाचक सर्वनाम हो गया। यह मोहन के घर गया था, यह किसके घर गया था, किसकी बात कर रहे हैं हम? मोहन की। यह मोहन के घर घर गया था, तो क्या हो गया? यह पुरुषवाचक सर्वनाम। आप अगर एक ही शब्द का अंतर हो जाए, यह घर मोहन का है, अगर ये वाक्य हो जाएगा, यह जो घर है आगे आ जाएगा, मोहन का है, तो क्या हो जाएगा? हम घर के बारे में बात कर रहे हैं, किसी के निश्चित निश्चित चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं कि यह भाव से समझते हैं हम। यहाँ यहाँ पर आ गया किसी निश्चित चीज़ के बारे में कि यह जो घर है ना, यह मोहन का है, तो घर के बारे में हमने इसमें देखा यह शब्द आया और किसी निश्चित चीज़ के बारे में हमने बताया, तो वो वहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ यह निश्चयवाचक सर्वनाम। लेकिन यहाँ किसी प्राणी का बोध हो रहा है तो हमें समझ आ रहा है कि यह मोहन के बारे में बताया गया है कि यह मोहन के घर गया था, कि कोई प्राणी गया था मोहन के घर, तो क्या हो जाएगा? पुरुषवाचक सर्वनाम। इस तरह आपने भावों से समझना है सर्वनाम को। और देख लेते हैं सर्वनाम के जो पुरुषवाचक सर्वनाम होता है उसके भेद कितने होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं। आपने इंग्लिश में भी पढ़ा होगा, इंग्लिश में हमें नहीं समझना है, हमें हिंदी में समझना है, लेकिन आपको थोड़ा सा हिंट देने के लिए प्रथम पुरुष, ये तो हिंदी में ही हो गया, क्या बोलते हैं भाई इंग्लिश में, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। इस प्रकार जो पर्सन पढ़ते हैं हम इंग्लिश के अंतर्गत वही होते हैं हमारे ये प्रथम पुरुष यानी कि उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। इंग्लिश मेरी थोड़ी वीक है क्योंकि कुछ ही चीज़ों को समझाने में थोड़ा सा लगता है कि आपको इंग्लिश अगर बता दी जाए तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो मैं कोशिश करती हूँ आपको बिल्कुल समझाने की, किसी भी प्रकार से आपको समझ आ जाए। तो यही हमारा उद्देश्य है कि जो तथ्य हम कर रहे हैं बिल्कुल समझ के साथ आगे बढ़े, बढ़ते हैं आगे। प्रथम पुरुष, प्रथम पुरुष पुरुषवाचक जो सर्वनाम है उसे हम उत्तम पुरुष भी कहते हैं। उत्तम पुरुष के रूप में वक्ता स्वयं के लिए मैं आदि सर्वनामों का प्रयोग होता है। इसके अंतर्गत उत्तम पुरुष में किन सर्वनामों का प्रयोग किया जाता है? मैं, मैं आदि, यानी कि मैं, मेरा, जो मैं से बहुवचन निकलते हैं उन सभी का। तो मैं पढ़ता हूँ, इस वाक्य में वक्ता ने अपने लिए मैं सर्वनाम का प्रयोग किया गया है। इस वाक्य में कौन से सर्वनाम का प्रयोग किया गया है? मैं सर्वनाम का प्रयोग किया गया है। जैसे मैं पढ़ता हूँ, मैं जाता हूँ, मैं खाता हूँ, ये सभी क्या हो गए? मैं के सर्वनाम। कौन सा सर्वनाम? उत्तम पुरुष सर्वनाम। इसी प्रकार हम आगरा जाएंगे, तो इसमें क्या हो जाएगा? उत्तम पुरुष। हम आ गया ना, तो हम जो भी मैं से संबंधित जो अन्य सर्वनाम होते हैं उनके बहुवचन निकलकर या लिंग वचन के आधार पर जो भी सर्वनाम निकलते हैं मैं से, मैं से कौन कौन से निकलते हैं मैंने आपको बताया। मैं से निकलने वाले जैसे कि हम, मेरा, मेरी, मुझको, मैंने और हमारी, हमारा, ये सभी जो होते हैं ये मैं से निकलने वाले सर्वनाम होते हैं। मैं इनका मूल होता है। मैं से हम निकला बहुवचन, मुझको निकला कारक के आधार पर, मैंने भी निकला कारक के आधार पर, और मेरा जो निकला है वो संबंध के आधार पर हो गया, मेरा, मेरी, हमारा, हमारी। तो ये सभी इस प्रकार से हम समझेंगे। बढ़ते हैं आगे, मध्यम पुरुष को देख लेते हैं। मध्यम पुरुष के अंतर्गत को किस प्रकार के सर्वनाम आते हैं ये देख लेते हैं। वक्ता या लेखक जिसे, जिससे अपनी बात कहता है, जिससे दूसरे से अपनी बात जिससे कहता है, उसके लिए प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम को हम क्या कहते हैं? मध्यम पुरुष वाचक सर्वनाम। जैसे तुम अपना कार्य नहीं करते हो, तुम जो है वो अपना कार्य नहीं करते हो, ये तुम जो शब्द है ये कौन सा सर्वनाम हो गया? मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। आप भोजन करें, इसमें आप क्या हो गया? मध्यम पुरुष सर्वनाम। इन वाक्यों में तुम और आप मध्यम पुरुष सर्वनाम है। जैसे कि उत्तम पुरुष के अंतर्गत तो स्वयं के बारे में, जैसे मैं, मैं कल बाजार जाऊंगा, तो क्या हो गया? मैं जो शब्द हो गया वो हो गया उत्तम पुरुष। मध्यम पुरुष के बाद में आता है किसी दूसरे से कहना कि तुम या आप, जो ये शब्द होते हैं ये होते हैं मध्यम पुरुष में। और अन्य पुरुष के अंतर्गत आएंगे जो हम किसी तीसरे की बात कर रहे हो या तीसरे से कह रहे हो, तो वो हो जाएगा अन्य पुरुष के अंतर्गत। ये आपने इंग्लिश में भी पढ़ा है। वक्ता या लेखक श्रोता या पाठक से जिससे, जिसके विषय में बात करता है उसे उसके लिए प्रयुक्त होने वाला जो सर्वनाम होता है वो अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाता है। जैसे वे कौन है, किसी तीसरे के बारे में हम बात कर रहे हैं। यह ये एक सेकंड भाई, हाँ, किसी तीसरे के बारे में बोल रहे हैं, वे कौन है, वे किसी तीसरे के बारे में बता रहे हैं। यह मोहन है, मैं आपसे बता रही हूँ कि यह मोहन के है कि किसी तीसरे के बारे में मैं आपको बता रही हूँ। यहाँ पे एक व्यक्ति खड़ा है, यहाँ पे एक व्यक्ति खड़ा है और ये यह मोहन है, तो ये व्यक्ति इस व्यक्ति को बता रहे हैं कि ये यह जो है मोहन है, तो ये तीसरा हो गया ना कोई। यह मोहन है, वह सज्जन पुरुष है, ये बंदर है, मैं किसी से बात कर रही हूँ तो ये बंदर है, तो क्या हो गया, ये हो गया अन्य पुरुष। इस प्रकार आप अग-, अगर आप वाक्य में प्रयोग करोगे तो उसके भाव को समझते हुए हमें सवर-, सर्वनाम निकालना है कि ये इसकी कौन सा सर्वनाम होगा। इसी तरह हमें थोड़ा सा कंफ्यूजन होने की वजह से ही हमारी जो प्रश्न है वो परीक्षा में गलत हो जाते हैं। आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आपको लाइक कर सकते हो, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भी भूल जाते हो, और कमेंट्स भी कर सकते हो। अगर किसी और टॉपिक पर आपको क्लास चाहिए, जिस भी टॉपिक पर हिंदी के संपूर्ण पाठ्यक्रम से संबंधित किसी टॉपिक पर क्लास चाहिए, या किसी और तरह से आपको ये चाहिए कि नहीं मैम इस तरह से आप क्लास लगाओ, या फिर आपको कोई क्लास में कमी लगती हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं बिल्कुल आपके कमेंट्स बॉक्स में दिए हुए सुझाव पर ध्यान दूँगी। तो बढ़ते हैं आगे। तो इन वाक्यों में क्या बताया था? अन्य पुरुष में वे, यह, वह, ये जो शब्द है ये अन्य पुरुष में आते हैं। तो बढ़ते हैं आगे। भाई लाइक और कमेंट से तो होता तो क्या है, लेकिन ये हो जाता है, मुझे अच्छा लगता है, मुझे ये लगता है हाँ मेरा जो मैं करा रही हूँ, जो मैं मैंने जो सीरीज चलाई हुई है संपूर्ण हिंदी के पाठ्यक्रम की, किसी न किसी बच्चे को थोड़ी थोड़ा बहुत तो लाभ मिल ही रहा है और मुझे मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट क्लास बनाने के लिए, सिर्फ इतनी बात है। तो इसलिए आप लाइक और कमेंट ज़रूर करते रहना। निजवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम के अंतर्गत क्या पढ़ेंगे हम? वक्ता यहाँ अपने लिए आप शब्द या अपने आप शब्द का प्रयोग करता है, वह निजवाचक सर्वनाम होता है। यह काम मैं आप कर लूँगा, यह जो काम है वह मैं आप कर लूँगा, वक्ता अपने आप के लिए जो प्रयोग करता है वो निजवाचक सर्वनाम होता है। मैं अपने आप आ जाऊँगा, तो अब स्वयं के बारे में जो बात होती है वो होती है निजवाचक सर्वनाम के अंतर्गत। जैसे एक ट्रिक से समझ लेते हैं, इसके अंतर्गत स्वयं, खुद, स्वतः, अपने आप, जो ये शब्द आएंगे ये सभी इस किस में आएंगे? निजवाचक सर्वनाम में। जहाँ यहाँ जहाँ आप शब्द का प्रयोग श्रोता के लिए हो वहाँ यह आदर सूचक मध्यम पुरुष होता है, और जहाँ आप शब्द का प्रयोग अपने लिए होता है वहाँ कौन सा होता है? निजवाचक सर्वनाम होता है। जैसे आप खाना खा लो, तो ये क्या हो गया? आप खाना खा लो, तो हम आदर्श के साथ किसी दूसरे को हम कह रहे हैं, तो ये कौन सा हो, हो जाएगा सर्वनाम? मध्यम पुरुष आप। लेकिन मैं अपने आप खाना खा लूँगा तो वो वहाँ पर कौन सा हो जाएगा? वहाँ पर हो जाएगा निजवाचक। इस तरह हमें समझते हुए चलना है। बढ़ते हैं आगे, फिर एक पॉइंट और देख लेते हैं कि ध्यान रहे वचन और लिंग के कारण सर्वनाम शब्दों में रूपांतरण होता है, अर्थात उनमें कुछ परिवर्तन आ जाते हैं, किंतु संज्ञा शब्दों की भांति लिंग के कारण सर्वनाम शब्दों में विकार नहीं होता। जैसे निजवाचक आप या तुम, तू का लिंग परिवर्तन नहीं होता।
निजवाचक सर्वनाम की पहचान इस प्रकार हम करेंगे। आप कहाँ जा रहे हैं? उपरोक्त वाक्य में आप एक पुरुषवाचक सर्वनाम है, किंतु इसे यदि इस प्रकार लिखा जाए यह कार्य आप ही कर लो, तो यहाँ पर आया हुआ आप निजवाचक के रूप में प्रयोग होगा। आप कहाँ जा रहे हैं, तो इसमें क्या हो जाएगा? पुरुषवाचक सर्वनाम। कौन सा पुरुष? वो भी मध्यम पुरुष। तो इसके और अपना कार्य आप ही कर लो, अपने आप स्वयं स्वयं कर लो, अगर आपकी जगह स्वयं शब्द आ जाए वो भी, तो वो यहाँ पर क्या हो, कौन सा हो जाएगा? निजवाचक। इसलिए निजवाचक और पुरुषवाचक में कंफ्यूज नहीं हो, होना है, बिल्कुल उस वाक्य के भाव को समझते हुए चलना है। बढ़ते हैं आगे। सर्वनाम शब्दों का संबोधन नहीं होता क्योंकि किसी को पुकारते वक्त हम उसका नाम या उपनाम लेकर ही पुकारते हैं, सर्वनाम द्वारा कभी किसी को नहीं पुकारा जाता। तो ये बात बिल्कुल सही है। परीक्षा में अगर टीजीटी पीजीटी हो तो परीक्षा में ये प्रश्न पूछा जा सकता है, इनमें से किन में सर्वनाम शब्दों का जो संबोधन है वो नहीं भाई, सॉरी, इस ये पूछ सकते हैं कि सर्वनाम संबंध से संबंधित इनमें से कौन सा कथन असत्य है, तो उसमें ये लिख सकते हैं कि सर्वनाम शब्दों से हम किसी को संबोधित कर सकते हैं, तो कर सकते हैं, नहीं कर सकते। सर्वनाम शब्दों से हम किसी को संबोधित नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि हम जब किसी को पुकारते हैं, किसी को आवाज़ देते हैं, तो उसको यह थोड़ी ना बोलते हैं वह इधर आ, यानी कि हम बोलेंगे राम इधर आ, मोहन इधर आ, या किसी को भी हम बोलते हैं राधा इधर आ, तो उसके नाम को लेकर ही बोल बोलना हमें रहता है, चाहे हम कितनी ही बार उसका नाम लेकर पुकारें, लेकिन संबोधन शब्दों संबोधन उसका सर्वनाम शब्दों से नहीं करते। यह वह उसका उसकी से हम उसे बुला नहीं सकते, इसलिए उसका जो संबोधन होता है हमेशा संज्ञा शब्दों से ही किया जाता है। I hope आपको समझ आ गया होगा। बढ़ते हैं आगे। निजवाचक सर्वनाम। निजवाचक सर्वनाम में हम क्या देखेंगे कि जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित वस्तु का बोध हो उन्हें क्या कहते हैं? निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे यह, वह, ये, वे, ये सभी क्या है? निश्चयवाचक सर्वनाम।
निजवाचक पढ़ रही हूँ मैं, निश्चयवाचक है भाई, निश्चयवाचक। निश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं जिन सर्वनाम शब्दों में किसी निश्चित वस्तु का बोध हो उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। यह, वह, ये, वे निश्चयवाचक सर्वनाम है। जैसे कि यह हमारी कलम है। जो यह कलम है, किसके बारे में बात हो रही है? कलम के बारे में, किसी निश्चित चीज़ के बारे में। तो यह कलम है जो किसकी है? हमारी है। तो यह, यह जो शब्द हो जाएगा, यह कौन सा सर्वनाम हो जाएगा? यह निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। यह पेन मोहन का है। पेन के बारे में, किसी निश्चित चीज़ के बारे में बताई जा रही है, यह निश्चित हो गया तो यह पेन मोहन का है। यह लड़का कल अमेरिका जाएगा। किस के बारे में बात हो रही है? लड़के के बारे में, किसी निश्चित व्यक्ति के बारे में हम बता रहे हैं कि यह लड़का कल अमेरिका जाएगा। तो क्या हो गया? यह कौन सा सर्वनाम हो गया? निश्चयवाचक सर्वनाम। अगर ये बोल दें वह कल अमेरिका जाएगा, तो इसमें क्या हो जाएगा? इसमें हो जाएगा पुरुषवाचक। या, या ये लिख दे यह कल अमेरिका जाएगा, तो क्या कौन सा सर्वनाम हो जाएगा? पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम में भी कौन सा? वह के बारे में हम बोल रहे हैं, वे, वह आपको बता रही हूँ, तो अन्य पुरुष हो जाएगा। ठीक है। वह बच्चा स्कूल जा रहा है, किसके बारे में बात हो रही है? बच्चे के बारे में। तो वह बच्चा स्कूल जा रहा है, तो कौन सा सर्वनाम हो जाएगा? निश्चयवाचक सर्वनाम। इसीलिए आप जब क्वेश्चन करोगे, करोगे इसके माध्यम से थोड़ा सा मैं आपको और बार बार चीज़ों को क्लियर करा दूँगी, तो आपको अच्छे से कंप्लीट हो जाएंगे। सर्वनाम से संबंधित एक भी प्रश्न आपका परीक्षा में गलत नहीं होगा, क्योंकि हमें ये लगती है ये चीज़ें आसान है, कर लेंगे, देखते ही पता चल जाता है, लेकिन कन्फ्यूजन शब्द वाक्य में कन्फ्यूजन इतनी पैदा हो जाती है कि हमें ये समझ ही नहीं आता और उसी कन्फ्यूजन में हम आंसर ही गलत लगा देते हैं। तो इसलिए किसी भी चीज़ को ये नहीं समझना है कि ये आसान है या ये कठिन है, हमें बिल्कुल निरंतरता के साथ इक्वल रूप से तैयारी करते हुए चलनी है। आसान हो उन चीज़ों को भी बार बार रिवाइज़ करना है, क्योंकि परीक्षा में हमेशा मैंने अपने अब अनुभव से मैं आपको बता रही हूँ, आती हुई चीज़ें गलत की हुई है तो बहुत दुख होता है जब हम कुछ ही पॉइंटों से रह जाते हैं। तो इसलिए परीक्षा में बिल्कुल ध्यान से एक एक पॉइंट को समझते हुए करना है। और जब सब क्वेश्चन समझ नहीं आए तो आपको क्वेश्चन को दोबारा फिर से पढ़ना है, तो आपको लगेगा कि ये कहीं ना कहीं मैंने पढ़ ही रखा है, ये किस कहीं से भी आपको कहीं से भी ज्ञान मिला हो, कहीं से भी आपने चीज़ें क्लियर की हो, लेकिन परीक्षा के समय में हमें वहाँ पर याद आ ही जाती है जब हम थोड़ा सा भी माइंड में थोड़ा सा भी ये लगे हाँ ये देखते हैं मैंने पढ़ा हुआ है या नहीं। अगर बिल्कुल ही नहीं देखी आपने चीज़ों को, टॉपिक को बिल्कुल ही नहीं पढ़ा, टच भी नहीं किया और बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है, तो कुछ नहीं कह सकते कि उसका तो आंसर आपको देखो तो कैसे सही हो जाए तो ठीक है, नहीं तो लेकिन थोड़ा बहुत भी आपने चीज़ों को क्लियर कर रखा है तो अवश्य ही प्रश्न ठीक हो जाते हैं। तो अनिश्चय जो वाचक सर्वनाम है, जिस सर्वनाम शब्द से किसी निश्चित वस्तु का बोध न हो उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में हम समझ लेते हैं, मोहन ने कुछ नहीं खाया। क्या नहीं खाया भाई हमें नहीं पता मोहन ने क्या नहीं खाया, लेकिन मोहन ने कुछ नहीं खाया। तो इसमें कुछ जो शब्द आ गया वो कौन सा हो गया, अनिश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो गया ये। कोई आया है, कोई आया है हमें नहीं पता कौन आया है, लेकिन कोई आया है, तो इसमें क्या हो गया, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। क्या, कुछ, को, क्या नहीं भाई, कुछ, कोई जो ये शब्द है ये हमारे क्या आएंगे, अनिश्चयवाचक सर्वनाम में आ जाते हैं। जैसे और अन्य उदाहरण भी हम समझ लेते हैं, जैसे घर में कोई आया है तो कोई आया है तो कोई क्या हो गया, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। पापा कुछ लाए हैं तो पापा क्या लाए हैं ये नहीं पता, लेकिन कुछ लेकर आए हैं, तो इसमें कुछ क्या हो गया, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। तो इसी तरह हम समझ लेते हैं। एक थोड़ी सी ट्रिक से अगर हम समझना चाहें तो इसको हम कह सकते हैं कि जो सर्वनाम निश्चित नहीं करता हो किसी, वह सर्वनाम जो निश्चित नहीं करता हो किसी चीज़ को, तो वो क्या होता है हमारा अनिश्चयवाचक सर्वनाम। बढ़ते हैं नेक्स्ट सर्वनाम पर। अगला है हमारा फिफ्थ नंबर का पांचवा प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों में प्रश्न का बोध होता है वही होते हैं हमारे प्रश्नवाचक सर्वनाम। जैसे कौन जाएगा, तुम क्या खा रहे हो, यानी कि तुम क्या, क्या जो शब्द है, कौन जो शब्द है, आज है, कहाँ है, आज क्या बनाया है, कहाँ जा रहे हो, तो ये क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक सर्वनाम। इसमें कुछ भी समझाने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है और ये देखते ही पता चल रहा है कि इन वाक्यों में कौन, क्या, कोई, कहाँ प्रश्नवाचक सर्वनाम है। ट्रिक से हम देख लेंगे तो प्रश्नवाचक शब्द ही हमारे कौन से होते हैं, प्रश्नवाचक सर्वनाम। बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट है हमारा अंतिम सिक्स्थ, छठे नंबर का कौन सा? संबंधवाचक सर्वनाम। संबंधवाचक सर्वनाम कौन से होते हैं? वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम के स्थान पर संबंध प्रदर्शित कर, करने के लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? संबंधवाचक सर्वनाम। जिससे हमें जो शब्द हमें संबंध बताते हैं, दूसरे के साथ संबंध करते हैं, तो वही होते हैं हमारे संबंधवाचक सर्वनाम। जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसकी और उसकी में संबंध बताया हुआ है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसकी लाठी है और जिसकी और उसकी शब्दों द्वारा संबंध बताया गया है, तो कौन सा हो जाएगा हमारा ये जिसकी उसकी जो शब्द होंगे ये हमारे कौन से हो जाएंगे? संबंधवाचक। जो देता है सो लेता है, जो सो जो शब्द है संबंधवाचक। जो कहा गया वही करो, जो और वह वही जो ये शब्द है ये होते हैं संबंधवाचक। इन वाक्यों में जिसकी उसकी जो सो वही आदि जो संबंधवाचक जो शब्द है वो संबंधवाचक सर्वनाम है, ये हम देख लेंगे। तो सिंपल सी ट्रिक है, जो संबंध बताए वो क्या होता है? संबंधवाचक सर्वनाम। जो संबंधवाचक सर्वनाम वही होते हैं। तो इस प्रकार हमें सर्वनाम से संबंधित टॉपिक को समझ लिया है। परीक्षा में किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे, तो प्रश्नों से संबंधित सर्वनाम के टॉपिक से संबंधित प्रश्नों को मैं लेकर के आऊँगी नेक्स्ट क्लास में। और कंटेंट को भी हमें समझना ज़रूरी होता है प्रश्नों के प्रैक्टिस के साथ साथ, इसलिए मैं कंटेंट के को भी साथ साथ कराते हुए चल रही हूँ, ताकि जब हम प्रश्नों को करें तो हमें ये पता चल जाए हाँ ये चीज़ हमने इस प्रकार से वहाँ पर इस तथ्य में पढ़ी थी और इसका इस प्रकार से प्रश्न बन सकता है। इसी तरह हम TGT, PGT और NTA NET के हिंदी के संपूर्ण पाठ्यक्रम के आधार पर अपनी तैयारी को करते हुए आगे बढ़ेंगे। EMRS का पेपर भी कभी भी हो सकता है, आपको न्यूज़ मिल ही चुकी है कि स्टे हटा दिया गया है और DSSSB की वैकेंसियाँ भी अभी कुछ समय पहले अन्य पोस्टों के लिए तो आ ही गई है और अभी हाल ही में कुछ वैकेंसी आई है, तो TGT PGT Hindi की भी कभी भी आ सकती है। TGT PGT Hindi और अन्य पोस्टों के लिए भी कभी भी आ सकती है। तो आप अपनी तैयारी पे इसी प्रकार निरंतरता के साथ पैन बिल्कुल भी पैनिक ना हो करके तैयारी करते रहे और इधर उधर की बातों में अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल भी ना करें। इसलिए मैं ज़्यादा कुछ नहीं समझाती आपको कि इस तरह करना चाहिए, तैयारी ये करनी, अरे तैयारी पे लगो तो सही, तो निरंतरता तो अपने आप ही बनती चली जाती है। पहले ज़रूरत होती है हमें लगने की कि हम आज से तैयारी करना शुरू कर देंगे। तो इसीलिए मैं आपको सिर्फ एक ही बात कहना चाहती हूँ निर-, निरंतरता के साथ अपनी तैयारी पे लगे रहो। चाहे आप कहीं से भी तैयारी कर रहे हो, लेकिन बीच में आपको छोड़ना नहीं है। हर रोज़ एक दो घंटे तो निकाल करके आपको जो अवश्य ही पढ़ना है और अधिक समय तक भी पढ़ सको तो आप कितना भी समय दे दो वो तो कम ही होता है, लेकिन त-, तैयारी को अगर आप सीरियस तरीके से पढ़, पढ़ने की कोशिश करोगे तो सफलता अवश्य ही मिलेगी। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट मैं नहीं करूँगी, तो एक बार और देख लेते हैं, थोड़ा सा समझ लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा फर्स्ट नंबर पर पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत हमने एक ट्रिक देखी जिसके पीछे किसी प्राणी का बोध हो, किसी प्राणी का बोध हो, वो कौन सा होता है हमारा पुरुषवाचक। दूसरा पढ़ा हमने निजवाचक सर्वनाम। निजवाचक सर्वनाम में स्वयं, खुद, स्वतः, अपने आप, जो ये शब्द शब्दों का प्रयोग हुआ वो हो गया हमारा निजवाचक सर्वनाम। फिर हमने पढ़ा निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चयवाचक सर्वनाम के अंतर्गत किसी संज्ञा को निश्चित करता है, जो शब्द किसी संज्ञा को निश्चित करता है वो क्या होते हैं हमारे निश्चयवाचक सर्वनाम। फिर हमने पढ़ा अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अनिश्चयवाचक सर्वनाम के अंतर्गत हमने देखा जो शब्द किसी के बारे में कुछ अधूरा ज्ञान देता हो या उन्हें निश्चित नहीं करता हो, वो होते हैं हमारे अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अनिश्चयवाचक सर्वनाम। उस, उसके बाद हमें पढ़, पढ़ा प्रश्नवाचक। प्रश्नवाचक सर्वनाम में हमने देखा कि प्रश्न शब्द को दर्शाता है और उसके बाद हमने पढ़ा संबंधवाचक। संबंधवाचक संबंध में जो शब्द बताए, जो सो, इसका उसकी, ये जो शब्द रहे हमारे संबंधवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आ गए। इस प्रकार हमने सर्वनाम के टॉपिक को अच्छे से कंप्लीट कर लिया। एक बार और आपको कहना चाहूँगी कि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना और ये बताना कि आपको हमारी क्लास किस प्रकार लग रही है और किस प्रकार से हमें और तैयारी करनी चाहिए। पढ़ते रहना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना, पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। Thank you, धन्यवाद।